नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है टेक्नलोजी केडा चनल के अंदर और इस वीडियो में मैं आज आप लोगों को बताऊंगा प्रपोशनल एडिरिंग के बारे में यानि कि हमारा जो actually में object mode को हटा कर हम लोगों ने edit mode पर आप लोगों को मैं ले आया हूँ और edit mode में ही सभी चीजे जो है मैं one by one आप लोगों को बताता आया हूँ तो हम लोग यहां से एक object को पहले delete कर देते हैं तो अपने keyboard से express कीजिए और यह menu open हो जाएगा डिलीट का button जो है वो प्रेस कर दीजिए डिलीट हो चुका है 3D cursor को यहां पर लाने के लिए हम लोग left button जो है वो click कर देते हैं center में आ गया अब shift A दबाईए और यहां पर आप लोग जो है अपना एक monkey जो head है उसे आप लोग बना लीजिए और rotate कीजिए rotate करने के लिए आप लोग अपने mouse button का जो beach वाला button है उसे आप लोग press कर सकते हैं प्लेइन जो है वो rotate हो जाएगा यह देखे plane जो है वो rotate हो रहा है तो प्लेइन को rotate नहीं करना चाहते तो आप लोग अपने monkey head को rotate करना चाहते हैं तो यह देखे rotate monkey head भी हो सकता है और एक particular direction में करने के लिए आप लोग यह option भी select कर सकते हैं यह देखे या ZX भी प्रेस कर सकते हैं आप लोग देखे देखे यह देखे जस्ट रिवर्स मैंने कर दिया है अब इसे हम लोग बड़ा कर लेते हैं ताकि आप लोगों को मैं clearly हर चीजे जो है वो दिखा सकूँ तो बड़ा करने के लिए आप लोग अपने माउस बटन का जो वील है उसे ही ब्रेस करते हैं तो यह सभी बाते हम लोग पीछे वाले वीडियो टुटोरियल में देख चुके हैं और इस वीडियो में मैं proportional editing के बारे में बात करूँगा proportional editing जो है वो मैं edit mode में ले आता हूँ इसमें proportional editing में आप लोग चाहे vertex को select करे ages को select करे या face को select करे सभी में proportional editing काम कर सकती है तूसरा यह है कि proportional editing काम में क्यो लेते हैं proportional editing का मतलब होता है smooth जो है वो आप लोगों का edit होता है कोई भी object स्मूथ के लिए हम लोग proportional editing काम में लेते हैं, जैसे कि मैंने ये face select किया इसका, देखे, मैं face select कर लेता हूँ, और मैंने ये face इसका select किया, अब अगर हम लोग इसको grab करते हैं, यानि कि जी में इसको लोग बढ़ाते हैं, तो ये देखे, ये hard है, ये hard करने का मतलब ये है कि इ देखे, कितनी हो रही है, और हम लोगों को ये भी नहीं बता होता है, कि सीधी सीधी जो vertex है, कौन सी ऊपर होकर आएगी, ठीक है, लेकिन अगर हम लोग ये proportional editing काम में लेते हैं, और इसको ही हम लोग हटाएंगे, जैसे कि ये वाला है, मैं अभी इसको start नहीं करता हूँ, औ कौन सा edges जो है, वो select है, और कौन सा edges जो है, मतलब हाट smoothing आप लोगों को लगेगी, proportional editing में आप लोगों को keyboard का O प्रेस करना है, और ये enable हो जाएगा, enable होते ही blue color की जो light है, वो आप लोगों के सामनी यहाँ पर नजर आने लग जाएगी, अब हम लोग Z प्रेस करेंगे, त smooth में वो-वो edges जो है, जो इसके behind होगी, इसके पीछे जो होगी, वो-वो है, वो smooth करेंगे, ये देखिए, ये देखिए, पूरा का पूरा, अभी आप लोगों ने देखा था कि, जितना भी आप लोगों ने, इसके without अगर मैं करता हूँ, देखिए, मैं इसको हटा देता और इसके without मैं इसको करता हूँ, तो देखिए, ये देखिए, वो पीछे वाली जितनी भी edges है, वो आप लोगों की रह गई है, वो smooth जो है, आप लोगों को नजर नहीं आया है, लेकिन जैसे ही इसको on करते हैं, और फिर grab करते हैं, तो ये जो जितना भी circle इसमें बना है, उ उसमें आप लोग circle को कैसे बढ़ा और सोटा करें, अपने wheel को आप लोग बढ़ा और सोटा कर सकते हैं, ये देखिए, double R प्रेस करने के बाद में ऐसा होता है, single R प्रेस, double R, ये देखिए, तो ये है आप लोगों के पास, smooth जो आप लोगों का होता है, उसके लिए हम लोग proportional editing काम में लेते हैं, ठीक है, अब बात आती है कि हम लोग इसको और भी गहराई से समझना चाहते हैं कि proportional editing actually में काम में कैसे ली जाती है, तो उसके लिए हम लोग क्या करें, पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि ये जो brush की size है, जो आप लोगों को proportional editing में देखने को म जाओगे, तो ये बड़ा होता जाएगा, लेकिन वील को आप लोग आपने से दूर लेते जाओगे, तो ये छोटा होता जाएगा, तो ये उसी दाएरे में ही बढ़ेगा और गटेगा, या हम लोग इसकी editing कर सकते हैं, चली हम लोग monkey cap को हटा देते हैं और उसके बाद में monkey head को plane ले लेते हैं, मैं इसमें front view ले लेता हूँ, ताकि आप लोगों को समझ में आ सके, view में मैंने front ले लिया और यहाँ पर मैं plane ले लेता हूँ, mesh plane, ठीक है, इसको मैं rotate कर लेता हूँ 90 degree के उपर, ये देखे, 90 degree के उपर मैंने rotate किया है, ये देखे, plane है पूरा का पूरा ठीक है, इसको मैं scale कर लेता हूँ, किसी को कोई problem नहीं होगी I think, इसके मैं subdivisions कर लेता हूँ, subdivisions आप लोगों को पता edit mode में होगे, w press कीजिए, subdivisions हो जाएंगी, ये subdivisions मैंने इसके कर लिया है, ये देखे, छोटी चोटा जो subdivisions है, वो मैंने कर लिया है, अब मैं क्या करता हूँ, इसका एक face जो है वो select कर लेता हूँ, इसका एक face select किया, अब मैं proportional editing मेरी on है, तो मैं इसको क्या करता हूँ, rotate करता हूँ, ये देखे, it's a type of leaf आप लोगों को नज़र आएगी, लेकिन अगर आप लोग without proportional editing के ये काम करेंगे, तो आप लोगों को कै कैसा आएगा, ये देखे, सिर्फ वो ही जो vertex है, वो ही change हो रही है, ठीक है, लेकिन हम लोग proportional editing को on करते हैं, और press करते है, proportional editing जो है वो on हो जाएगी, तो यहां से हम लोग on कर देते हैं उसको, और अब हम लोग rotate करते हैं इसको, इसको circle को थोड़ा सा बढ़ा कर लेता हूँ, या मैं इसको यह front view है, 3D cursor के point पे हम लोग इसको बढ़ाते हैं, individual 3D cursor, और 3D cursor को मैं यहां पर point कर लेता हूँ, अब मैं इसको फिर से जो है, रोटेट करना चाहता हूँ, यह देखी क्योंकि यह age select थी, यह ऐसे, it's a type of this, इस प्रकार से आप एक leaf भी बना सकते हैं, अगर आप लोग leaf बनाना चाहते हैं, तो leaf भी बना सकते हैं, जैसे इस curve को मैं change करना चाहता हूँ, 3D cursor wise यह user perspective view है, तो इस प्रकार आप लोग जो है, 3D cursor का, sorry, proportional editing को काम में ले सकते हैं, तो यह एक प्रकार की editing है, जो कि proportional editing आप लोगों को देता है, अब हम लोग इसको क्या करते हैं, एक leaf बनाने के लिए आप लोग इस प्रकार के objects को select कर सकते हैं, proportional editing का सहरा ले सकते हैं, अब हम लोग क्या करते हैं, एक simple, आप लोग एक plane लीजिए यहाँ पर, तो 3D cursor को मैं यहाँ पर ले आता हूँ, और एक plane जो है हम लोग ले लेते हैं, इस plane को हम लोग scale कर लेते हैं, और इसके subdivisions हम लोग कर लेते हैं, तो subdivisions जो है वो edit mode में ही होंगे, आप लोगों को पता है, तो subdivisions के लिए w press करें, और subdivide कर लें इसको, यह देखें, छोटी से छोटी चीज़े जो है, वो और भी subdivisions जो है, वो बन चुके हैं, अब लोग इसका एक vertex जो है, वो select करें, जैसे मैंने suppose इसका यह vertex जो हो select कर लिया है, हम लोग proportional editing में options देख रहे हैं, तो जैसे मुझे smooth का पता है, तो smooth में मैं यहाँ पर grab करूँगा, grab कर लिए मैं g press करूँगा, g press करने के लिए मुझे उपर की और उठाने है, तो grab g ही होता है, अब मैं देखे, जो मेरा proportional editing on है, और मेरा यह जो wheel है, यह देखे, छोटा है, अब मैं इसको बड़ा करता हूँ, और यह according to 3D cursor है, पहले मैं इसको change कर लेता हूँ, यह 3D cursor wise है, ठीक है, तो मुझे individual origins ही जो है, वो set करना है, यह मैंने select किया, अब यह मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ, यह देखे, जैसे जैसे बड़ा करोगे, आप लोग इस पर objects को इस प्रकार से design कर सकते हैं, जैसे कि कोई hills हैं, mountains हैं, इस प्रकार से आप लोग shading दे सकते हैं, जैसे कि मुझे यह options जो है, वो अच्छा लगता है, तो मैंने यह option उपर उठा लिया है, जैसे कि मुझे यह option अच्छा लगता है, तो मैंने यह option उपर उठा लिया है, तो इस प्रकार आप लोग जो है, change कर सकते हैं अपने objects को, object mode में ले आता हूँ, scale कर लेते हैं दुबारा, यह देखे, इसे type of mountains वगरा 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 आप लोग जो है, इस प्रकार से बना सकते हैं, और भी बहुत प्रकार के options जो है, आप लोगों को इसमें देखने को मिल सकते हैं, तो यह देखे, जैसे कि यह cursor था, और मुझे smooth की जगेश जो है, मुझे sharp लेनी है, तो मैं क्या करूँगा, फिर से G press करूँगा, और sharp आप लोग देख सकते हैं, यह देखे, इस प्रकार sharp आप लोगों को नज़र आएगी, और अगर मैं इसमें से linear सेलेक्ट करता हूँ, तो linear कैसे नज़र आएगा, आप लोग देखिएगा, यह linear point है, जब लोगों को नज़र आ रहा है, ठीक है, तो दोस्तों इस प्रकार से आप लोग जो है, different types की proportional editing सीख सकते हैं, आप लोगों को मजा रहा होगा इस चैनल इस वीडियो में, अब है connected only और projected from the view, यह आप लोगों को सीखना है, तो हम लोग इसको ही जो है, यह भी सीखते हैं, तो express कीजिए, delete कर लीजिए, यह कैसे सीखना है, जैसे कि मैं एक monkey head जो है, उसमें ले ले लेता हूँ, monkey head को हम ल direction में rotate कर लेंगे, तो rotate और G direction मुझे rotate करना है, यह देखें, मैंने monkey head को rotate कर लिया है, मैं बढ़ा कर लेता हूँ monkey head को, ताकि आप लोग जो है, clearly इस चीज़ को देख सकें, यह हम लोग इसमें दो view जो है, वो divide कर लेते हैं, यह देखें, ठीक है, तो यह तो front view है, यह हम user perspective view, इसको हम लोग top view ले लेते हैं, view point में top view, यह top view आप लोगों को नजार आ रहा है, मैं यहाँ पर देखें, यह जो point है, edit mode में इसको ले आता हूँ, अब यह जो point है, मैं इस point को, इस vertex को यहाँ पर select करता हूँ, इस point को, suppose मैंने इस point को select किया, और मैंने यहाँ पर proportional editing जो जैसे कि मैं अगर इसको grab करूँगा, जैसे कि मैंने इसको grab किया, तो आप लोग देख सकते हैं कि, अगर मैं इसको grab करूँगा, यह देखें, तो इसमें सिर्फ आप लोगों की यह जो connected edges है, वो ही सामने जो है, वो नजर आ रही है, अब लोग देख सकते हैं, जैसे कि मैंन इसको editing mode में लेकर आया तो नीचे वाला जो portion है ये वाला जो portion है वो बिल्कुल भी नहीं हील रहा है ये देखी ठीक है लेकिन अगर मैं इसी view को यहाँ पर set कर देता हूँ जैसे कि projected from view तो ये connected जितनी भी edges होगी उसमें आप लोगों की साथ में आएगी जो आप लोगों के brushes के नीचे होगा यानि कि आप लोगों के जो proportional view है इसका जो ये circle है इसके जो पीछे होगा वो सारा का सारा जो है वो move करेगा वो पूरा का पूरा effected होगा ये देखी तो I think आप लोगों को समन में आया होगा next आप लोगों का proportional editing में है projected from view हम लोग देख सकते हैं देख चुके है connected only हम लोगों को देखना है connected only में देखे मैं इसी को move करूँगा तो इसमें जो भी इससे connected होगा जैसे कि eyes connected नहीं है तो eyes बिल्कुल भी नहीं हिल रही है ये देखी लेकिन जो इससे connected है वो सारे के सारे जो points है वो सारे के सारे move हो रहे है तो आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा proportional editing कैसे की जाती है proportional editing का जो example है वो मैंने आप लोगों को दे दिया है I think आप लोगों को मजा आया होगा ऐसे ही सीखते रहिए हर चीजे बारिकी से मैं आप लोगों को समझाऊंगा तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि मुझे motivation मिल सके और साथ ही इस वीडियो को शेयर भी कीजिए अपने WhatsApp पे और Facebook अकाउंट पे धन्यवाद